केंद्रियम मंत्रीगण के उपस्तित सभी महानुभाव, देवियों और सजिनों आज देश दीर सहिब जादों के अमर बलिदान को याग कर रहा है कि उनसे प्रेणा ले रहा है आज हादी के अमरत काल में बीर बाल दिवस के रूप में एक नया अध्याए प्रारंब हुआ है पिछले वर्ष देश ने पहली बार 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के तोर पर मनाया था तब पुरे देश में सभी ने भाव विभोर होकर साहिव जादों की वीर गाथां को सुना था बीर बाल दिवस भारतियाता की रक्षा के लिए कुछ भी कुछ भी कर गुजरने के संकल्प का प्रतीख है ये दिन हमें याद दिलाता है कि शावर्य की पराकास्टा के समय कम आयो माइने नहीं रखती ये उस महान विरासत का पर्व है जहां गुरु कहते थे सुरा सो पहचानिये सुरा सो पहचानिये जो लरई दिन के हेद पुर्जा पुर्जा कट मरे कभूना चाड़े खेद माता गुजरी गुरु गोविन सीजी और उनके चारों सहब जादों की वीरता और आदर्श आज भी हर भारतिय को ताकत देते हैं इसलिए वीर बाल दिवस उन सच्चे वीरों के अप्रतीम शावरिय और उनको जन्म देने वाली माता के प्रती राष्ट्र की सच्ची स्रद्धान्जली है आज मैं बाबा मोतिराम महरा उनके परिवार की शहादत और दिवान टोडर मल की भक्ति को भी स्रद्धा पुर्वग याद कर रहा हमारे गुरुओं के प्रती अगाद भक्ति राष्ट्र भक्ति का जो जज़्बा जगाती है यह उसकी मिशाल थे मेरे परिवार जनों मुझे खुशी है कि वीरबाल दिवस अब अंतराष्ट्य स्तर पर भी बनाए जाने लगा है इस वर्ष अमेरिका ब्रिटन ऑस्ट्रेलिया नूजिलेंड यूएई और ग्रीस में भी वीरबाल दिवस से जुड़े कारकम हो रहे हैं भारत के वीर साहब जादों को पुरी दुनिया और जादा जानेगी उनके महान कर्तुत्व से सीखेगी तीन सो साल पहले चमकौर और सरहिंद के लड़ाई में जो कुछ हुआ वह अमीट इतिहास है यह इतिहास बेमिसाल है उसी इतिहास को हम भुला नहीं सकते उसे आने वाली पीडियों को याद दिलाते रहना बहुत जरूरी है जब अन्याय और अत्याचार का गोरंदकार था तब भी हमने निराशा को पल भर के लिए भी हावी नहीं होने दिया हम भारतियों ने स्वाभिमान के साथ अत्याचारियों का सामना किया हर आयू के हमारे पुर्वजों ने तब सर्वोच बलिदान दिया था उन्होंने अपने लिए जीने के बजाए इस मिट्टी के लिए मरना पसंद किया साथियों जब तक हमने अपनी विरासत का सम्मान नहीं किया दुनिया ने भी हमारी विरासत को भाव नहीं दिया आज जब हम अपनी विरासत पर गरव कर रहें तब दुनिया का नजरिया भी बदला है मुझे खुशी है कि आज देश गुलामी की मानसिक्ता से बहार निकल रहा है आज के भारत को अपने लोगों पर अपने सामर्थ पर अपनी प्रेणाओं पर पूरा पूरा भरोसा है आज के भारत के लिए साहिब जादों का बलिदान राष्ट्रिय प्रेणना का विशह है आज के भारत में भगवान बिर्सा मुंडा का बलिदान गोविन गुरु का बलिदान औरे राष्ट्र को प्रेणना देता है और जब कोई देश अपनी विरासत पर ऐसे गर्व करते हुए आगे बढ़ता है तो दुनिया भी उसे सम्मान से देखती है सम्मान देती है चाथियों आज पुरी दुनिया भारत भूमी को अवसरों की भूमी उसमें सबसे प्रथम पंक्ति में रखता है आज भारत उस्टेक पर है जब बड़ी वैश्विक चुनोतियों के समवधान में भारत बड़ी भूमी का निभा रहा है अर्थ व्यवस्ता हो विज्ञान हो अनुसंधान हो खेल हो नीती रणनीती हो आज हर पहलू में भारत नई बुलंदी की तरफ जा रहा है और इसलिए ही मैंने लाल के लिए से कहा था यही समय है सही समय है यह भारत का समय है आने वाले पती साल भारत के सामर्थ की पराकाश्टा का प्रतंड प्रधरशन करेंगे और इसके लिए हमें पंच प्राणों पर चलना होगा अपने राष्टिय चरित्र को और ससक्त करना होगा रहे हमें एक पल भी घवाना नहीं है अपने एक पल भी ठैरना नहीं है गुरुआ ने हमें यही सीख तब भी दी थी और उनकी यही सीख आज भी है हमें इस मिट्टी की आन, बान, शान के लिए जीना है हमें देश को बहतर बनाने के लिए जीना है हमें इस महान राष्टकी संतान के रुप में देश को बिक्सित बनाने के लिए जीना है जूटना है, जूजना है और विज़ई हो करके निकलना है मेरे परिवार जनों आज भारत उस कालखन से गुजर रहा है जो यूगो यूगो में एक बार आता है आज जहा के दीके इस अमरित काल में भारत के स्वर्णिम भविश को लिखने वाले अनेक फैक्टर एक साथ जुड़ गए हैं आज भारत दुनिया के उन देशों में से हैं जो देश सबसे जादा युवा देश है इतना युवा तो भारत अपनी आज़ादी की लड़ाई के समय भी नहीं था जब उस युवा शक्ति ने देश को आज़ादी दिलाई तो ये विशाल युवा शक्ति देश को जिस उन्चाई पर ले जा सकती है वो कलपना से भी परे है भारत वो देश है जहां नची केता जैसा बालक ज्यान की खोश के लिए धर्ती आस्मान एक कर देता है भारत वो देश है जहां इतनी कम आयू का भिमन्यों कठोर चक्रवियू को तोडने के लिए निकल पड़ता है भारत वो देश है जहां बालक दुरू ऐसी कठोर तपस्या करता है कि आज भी किसी से उसकी तुल्डा नहीं की जा सकती भारत वो देश हैं जहां बालक चंद्रगुप्त कम आयू में ही एक सामराज जगा नित्रुत्व करनी और कदम बढ़ा देता है भारत वो देश हैं जहां एक लब्वे जैसा सीचय अपने गुरू को दक्षिणा देने के लिए अकल्पनिय कर्म करके दिखा देता है भारत वो देश हैं जहां खुदिराम बोस, बटुके इश्वरदत, कनकलता बरुआ, रानी गाइडिनल्यू, बाजी राउत जैसे अनेकों विरों ने देश के लिए अपना सब कुछ लोचावर करने में एक पल भी नहीं सोचा जिस देश की प्रेरा इतनी बड़ी होगी उस देश के लिए किसी भी लक्ष को पाना असंबव नहीं है इसलिए मेरा विश्वास आज के बच्चों आज के नवजवानों पर है बविश्य के भारत के करनधार यही बच्चे है अभी हाँ जिन बच्चों ने मार्शल आर्ट्स का प्रदर्शन किया उनका अध्भूत कौशन दिखाता है कि भारत के वीर बालक बालिकाएं का सामर्थ कितना जादा है मेरे परिवार जनो आने वाले प्रतीज साल हमारी युवाश्रक्ति के लिए बहुत बड़ा आउसर लेकर आ रहे हैं भारत का युवां किसी भी छेत्र में किसी भी समाज में पैदा हुआ हो उसके सपने असीम है इन सपनों को पूरा करने के लिए कि नया सामर्थ विक्सित करेगी आज दस हजार अटल टिंकरिंग लैप्स हमारे विद्यार्थिवों में इनोवेशन की रिसर्च की नई ललक पैदा कर रहे हैं कि आप स्टार्ट अपिंग्य अभियान को देखिए 2014 में हमारे देश में स्टार्ट अप कल्चर के बारे में कम ही लोग जानते थे आज भारत में सबाल लाख नए स्टार्ट अप्स है इन स्टार्ट अप्स में युवाओं के सपने हैं इनोवेशन है कुछ कर गुजरने का प्रयास है आज मुद्रा योजना से आठ करोड से जादा नवजवानों ने पहली बार अपना कोई बिजनेस अपना कोई स्वतंत्र काम शुरू किया है ये भी गाउं, गरीब, दलीद, पिछडे, आदिवासी, बंचित वरके युवा है युन युवाओं के पास बैंक को गारंटी देने तक के लिए कोई सामान नहीं था इनकी गारंटी भी मोदी ने ली हमारी सरकार इनकी साथी बनी हमने बैंकों से कहां कि आप भय मुक्त होकर युवाओं को मुद्रा लोन दीजिए लाखों करोड रुप्य का मुद्रा लोन इसे पाकर करोड़ों युवाओं ने आज अपना भाग्य बदल दिया है साथियों हमारे खिलाडी आज हर इंटरनेशनल इवेंट में नए रिकॉर्ड मना रहे हैं इस में से अधिकतर युवा गावों से कस्बों से गरीब और निम्न मद्यम भरगिये परिवारों से ही है इनको खेलों इंडिया भ्यान से घर के पाथ ही बहतर खेल सुविदाय मिल रही है पारदर्शी चयान प्रक्रिया और आधुनिक ट्रेनिंग के लिए उचीत व्यवस्ता मिल रही है इसलिए गाव गरीब के बेटे बेटी भी तिरंगे की शान बढ़ा रहे है ये दिखाता है कि जब युवा हीत को प्रात्विक्ता मिलती है तो परणाम कितने शांदार बहुते हैं आधियों आज जब मैं भारत को तीसरे नंबर की अर्थ ववस्ता बनाने की बात करता हूँ तो उसके सबसे बड़े लाभारती मेरे देश के युवा ही है तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत होने का मतलब है बहतर स्वास्त बहतर सिख्षा तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत होने का मतलब है अधिक आउसर अधिक रोजगार तीसरे नंबर की आर्थिक तांकत होने का मतलब है quality of life, quality of products साल 2047 का विश्चित भारत कैसा होगा उस बड़े कैनवास पर बड़ी तस्वीर हमारे युवाओं को ही बनानी है सरकार एक दोस के रुपे, साथी के रुपे आपके साथ मजबूती से खड़ी हुई है विश्चित भारत निर्माण के लिए युवाओं के सुझाव और उनके संकल्पों को जोड़ने के लिए एक राष्ट्र व्यापी अभियान चल रहा है मैं सभी नवजमानों से माई गौपर विश्चित भारत से जुड़े सुझाव साजा करने का फिर से आगर करूंगा देश्ट युवाँ सक्ति को एक ही प्रेटफर्म पर लाने के लिए एक और बहुत बड़ा मंच एक बहुत बड़ी संस्ता सरकार ने बनाई है ये संगठन है ये मंच है मेरा युवाँ भारत यानि माई भारत ये मंच अब देश की युवा बेटियों और बेटों के लिए एक बहुत बड़ा संगठन मनता जा रहा है आज कल जो विशिद भारत संगठन भी आत्राय चल रही है उनके दोरान भी लाखों युवाँ इस माई भारत प्लेटफर्म पर रजिस्टर कर रहे है मैं देश के सभी युवाँँ से फिर कहूंगा कि आप माई भारत पर जाकर खुद को जरूर रजिस्टर करें मेरे परिजनों आज भी बाल दिवस पर मैं देश की सभी नवजवारों से सभी युवाँँ से अपने स्वास्थ को सर्वच प्राश्वीक देने का आग्रह करूंगा जब भारत का युवाँ फिट होगा तो वो अपने जीवन में अपने केरियर में भी सुपर हिट होगा भारत के युवाँँ को अपने लिए कुछ नियम अवश्य बनाने चाहिए उन्हें फॉलो करना चाहिए जैसे आप दिन में या सब्ता में कितनी फिजिकल एक्सेसाइज करते हैं आप सूपर फूर्ड मिलेट स्री अन्न के बारे में जानते हैं लेकिन क्या अपने इस डाइट में शामिल कर रखा है डिजिटल डीटॉक्स डिजिटल डीटॉक्स करने पर आप कितना ध्यान देते हैं आप अपनी मेंटल फिटनेस के लिए क्या करते हैं क्या आप एक दिन में परियाप्त निन्द लेते हैं या फिर निन्द पर उतना ध्यानी नहीं देते हैं ऐसे बहुत सारे सवाल है जो आज की आधुनी किवा पीडी के सामने चुनोती बनकर खड़े हैं एक और बहुत बड़ी समस्या भी है जिस पर एक राष्ट के रूप में एक समाज के रूप में हमें ध्यान देरी की जरुरत है ये समस्या है नशे और ड्रक्ष्टी है इस समस्या से हमें भारत की युवाश शक्ति को बचाना है इसके लिए सरकारों के साथ साथ परिवार और समाज की शक्ति को भी अपनी भूमिका का विस्तार करना होगा मैं आज दीरबाल दिवस पर सभी धर्मगुरूं और सभी सामाजिक संस्थानों से भी आगर करूँगा कि देश में ड्रस को लेकर एक बड़ा जनांदोलन हो एक समर्थ और ससक्त युवाशक्ति के निर्माण के लिए सबका प्रयास आवश्चक है सबका प्रयास की यही सीख हमें हमारे गुरूओं ने दी है सबका प्रयास की इसी भावना से भारत विक्सित बनेगा एक बार फिर महान गुरूप परंपरा को शहादत को नया सम्मान नई उंचाई पर पहुंचाने वाले वीर साहब जादों को स्रद्धा पुर्वक नमन करते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूँ आप सबको बहुत बहुत शुब कामना है वहे गुरी जी का खाल्चा आप सकत quई वीर गा परंपर पहुत बहुत पाल्चाने times